नमस्कार मित्रों, desirepoint चैनल में मैं अमित सर और आज क्लास नाइन्थ के एक नए अध्याय या फिर कह सकते हैं पोएट्री के पहले ही अध्याय को लेकर उपस्थित हुआ हूँ। बेटा, आज हम अध्ययन करने वाले हैं the mountain and the squirrel अध्याय के। The mountain means होता है पर्वत एंड the squirrel means होता है गिलहरी, पर्वत और गिलहरी। इसके लेखक हैं रैल्फ वाल्डो एमर्सन। बेटा, इनके द्वारा लिखी गई जो कविताएँ होती हैं, जो लेख होते हैं, उनकी खासियत एक होती है और वो खासियत ये होती है कि ये जो लेख लिखते हैं वो प्रकृति पर या फिर छोटी-छोटी ऐसी बातें होती हैं कुछ जो हमें अच्छा संदेश देती हैं, यानी ये छोटी चीज़ों में बड़ी बात कहने का कार्य करते हैं इनकी पंक्तियाँ। तो आइए पढ़ेंगे आगे, आप समझेंगे, आपको इसका अनुभव होगा। तो चलिए शुरू करते हैं, ज़्यादा समय ना गवाते हुए सीधा अपने अध्याय पर चलते हैं और देखते हैं कि the mountain and the squirrel अध्याय में ऐसा क्या है कि हम इसे पढ़ रहे हैं। चलिए ठीक है, देखना बेटा। The mountain, mountain means होता है पर्वत, and the squirrel, squirrel means होता है गिलहरी। तो पर्वत और गिलहरी had a quarrel, had a quarrel, quarrel means होता है लड़ाई, झगड़ा। तो पर्वत और गिलहरी में लड़ाई हो जाती है, पर्वत और गिलहरी में झगड़ा हो जाता है। And the farmer, farmer means होता है पहले वाला, कॉल्ड द लेटर बाद वाले को, अर्थात पहले वाला बाद वाले को कॉल्ड कहता है लिटिल प्रिग, तुच्छ प्राणी। लिटिल प्रिग मीन्स होता है तुच्छ प्राणी। पहले वाला बाद वाले को तुच्छ प्राणी कहता है, या फिर कह सकते हैं कि पर्वत गिलहरी को तुच्छ प्राणी कहता है। तो फिर से कोई जल्दी नहीं है कि the mountain and the squirrel had a quarrel, पर्वत और गिलहरी के बीच झगड़ा हो जाता है। And the farmer called the latter little prig, और पर्वत गिलहरी को तुच्छ प्राणी कह देता है। आइए आगे देखते हैं। बन रिप्लाइड, बन मीन्स होता है गिलहरी, रिप्लाइड मीन्स उत्तर देती है, गिलहरी उत्तर देती है। क्या उत्तर देती है कि you means तुम, आर मीन्स हो, डाउटलेस मीन्स निसंदेह, वेरी मतलब बहुत, बिग मतलब बड़े, तुम निसंदेह बहुत बड़े हो। You are doubtless very big, तुम निसंदेह बहुत बड़े हो। बट लेकिन all sorts of thing, sorts means होता है प्रकार की, ऑल मतलब सभी प्रकार की, ऑफ थिंग्स चीज़ें, लेकिन सभी प्रकार की चीज़ें या फिर वस्तुएं, एंड वेदर, वेदर मीन्स होता है मौसम, सभी प्रकार की वस्तुएं और मौसम।
Must be taken in together, together means होता है साथ, यानी साथ मिलकर। But all sorts of things and weather must be taken in together, सभी प्रकार की वस्तुएँ और मौसम साथ मिलकर to make up a year. A year means एक वर्ष, मेक मीन्स बनाना, एक वर्ष का निर्माण करते हैं। फिर से कोई जल्दी नहीं है, फिर से बताता हूँ कि you are doubtless very big, तुम निसंदेह बहुत बड़े हो। But all sorts of things and weather, but means लेकिन सभी प्रकार की वस्तुएँ तथा मौसम must be taken in together, एक साथ मिलकर to make up a year, एक वर्ष का निर्माण करते हैं। ठीक है, अब देखना, and a sphere, sphere means होता है बेटा गोला, स्पीयर मीन्स होता है गोला, लेकिन यहाँ पे जो स्पीयर का मतलब है उसका मतलब हम पृथ्वी से समझेंगे, क्योंकि पृथ्वी भी देखो गोले के जैसी होती है, अंडाकार, थोड़ा संतरे जैसी, नारंगी जैसी कैसे कहते हैं, तो थोड़ा गोले जैसी होती है ना पृथ्वी। एंड अ स्पीयर, ठीक है, एंड अ स्पीयर, और जो स्पीयर होता है यानी जो पृथ्वी है या फिर जो गोला है वो भी ऐसे ही बना हुआ है, गोले का निर्माण भी ऐसे ही हुआ है। एंड अ स्पीयर, इस लाइन का इतना मतलब है। क्या मतलब है इस लाइन का? एंड अ स्पीयर, पृथ्वी का या फिर कह सकते हैं गोले का। आपके अध्यापक आपको कुछ भी पढ़ा सकते हैं, इसलिए मैं दोनों बता रहा हूँ। पृथ्वी भी कह सकते हैं, गोला भी कह सकते हैं, ठीक है। एंड स्पीयर, और पृथ्वी का भी निर्माण इसी तरह हुआ है। किस तरह हुआ है भाई? अर्थात कि जो पृथ्वी है यहाँ पर भी कई प्रकार की, देखिए चींटी से लेकर हाथी तक की चीज़ें हैं, यानी छोटी से लेकर बड़ी तक की चीज़ें हैं। हर चौथे महीने में यानी मौसम बदलता रहता है, देखते हैं ना, ठंडी, गर्मी, बरसात, तो कई मौसम बदलते रहते हैं, यानी मौसम और वस्तुएँ एक साथ मिलकर इस गोले का निर्माण करती हैं, ठीक है। अर्थात इसी प्रकार से स्पीयर पृथ्वी का भी निर्माण हुआ है, ठीक है। कोई डाउट नहीं होना चाहिए बेटा, बहुत प्यार से समझा रहा हूँ। फिर से एक बार रिवीजन कर लेते हैं, ठीक है। कि बन रिप्लाइड, गिलहरी उत्तर देती है, you are doubtless very big, तुम निसंदेह बहुत बड़े हो, but all sorts of things and weather, किंतु सभी प्रकार की वस्तुएँ और मौसम must be taken in together, एक साथ मिलकर, टू मेक अप ईयर, एक वर्ष का निर्माण करते हैं, एंड अ स्पीयर, और इसी प्रकार से पृथ्वी का भी निर्माण हुआ है। एंड आई थिंक, और मुझे लगता है, it no disgrace, disgrace means होता है शर्म करना, यानी मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई शर्म की बात है। एंड आई थिंक मुझे नहीं लगता, इट नो डिग्रेस कि इसमें कोई शर्म की बात है, टू ऑक्यूपाई माई प्लेस मेरे स्थान पर होने में। ऑक्यूपाई मीन्स होता है घेरना, स्थान लेना, ठीक है, यानी मेरे स्थान पर होने में कोई शर्म की बात नहीं है, यानी मैं छोटी हूँ तो इसमें मुझे शर्म नहीं आ रही है, ठीक है। And I think it no disgrace to occupy my place, और मुझे लगता है कि मेरे स्थान पर होने में कोई शर्म की बात नहीं है। If I am not so large as you, if यदि I am not so large, मैं बहुत बड़ी नहीं हूँ, एज यू तुम्हारी तरह, यदि मैं तुम्हारे जितना बड़ी नहीं हूँ तो you are not so small, तो तुम भी छोटे नहीं हो, एज आई मेरे जितने। अगर मैं तुम्हारे जितना बड़ी नहीं हूँ तो तुम भी मेरे जितना छोटे नहीं हो। एंड नॉट हाफ, और आधे भी नहीं हो। सो स्प्रे, स्प्रे मीन्स होता है फुर्ती। देखिए गिलहरी कितनी फुर्तीली होती है, तो वही कहती है कि फुर्ती में तो तुम मेरे आधे भी नहीं हो, फुर्ती में तो तुम मेरे आधे भी नहीं हो। I will not deny, deny means होता है इनकार करना, तो आई विल नॉट डिनी, मैं मना नहीं करूंगी या फिर मैं इनकार नहीं करूंगी। You means तुम, मेक मतलब बनाते हो, मैं इस बात से इनकार नहीं करूंगी कि तुम बनाते हो। आ एक वेरी प्रिटी बहुत सुंदर squirrel ट्रैक, ट्रैक मीन्स रास्ता, squirrel मीन्स गिलहरी, कि गिलहरियों का रास्ता। तो मैं इस बात से इनकार नहीं करूंगी कि तुम एक सुंदर गिलहरियों का रास्ता बनाते हो, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक पूरा मिलाकर कहने का मतलब है कि you are not so small as I, तो तुम मेरे तुम भी मेरी तरह छोटे नहीं हो। इस सेंटेंस को यहाँ से पकड़ा जाए तो ज़्यादा सही रहेगा। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक बेटा क्या कहता है कि यदि मैं तुम्हारे जितना बड़ी नहीं हूँ तो तुम भी मेरी तरह छोटे नहीं हो, और फुर्ती में तो तुम मेरे आधे भी नहीं हो। मैं इस बात से इनकार नहीं करूँगी कि तुम गिलहरियों के लिए एक सुंदर रास्ता बनाते हो। टैलेंट्स यानी विशेषता, डिफर, डिफरेंट कह सकते हैं। टैलेंट यानी गुण या फिर विशेषताएं अलग अलग हैं। टैलेंट डिफर अर्थात विशेषताएं अलग अलग हैं। All is well and wisely put, अगर सब कुछ मिलाकर, अगर सब कुछ मिलाकर वाइजली पुट, बुद्धिमानी से कहूँ, वाइजली मतलब बुद्धिमानी, यानी वाइज मतलब बुद्धिमान होता है, तो सब कुछ मिलाकर यदि बुद्धिमानी से कहूँ, फिर से टैलेंट्स डिफर, विशेषताएं अलग-अलग हैं। All is well and wisely put, यदि सब कुछ मिलाकर बुद्धिमानी से कहूँ, तो if I can not carry, if means यदि, I can not carry मैं नहीं ले जा सकती, फॉरेस्ट, फॉरेस्ट मीन्स जंगल, ऑन my back मेरी पीठ पर, यदि मैं जंगल को अपनी पीठ पर नहीं ले जा सकती, neither can you crack, crack means होता है तोड़ना, अ नट, नट मीन्स अखरोट, तो तुम भी एक अखरोट नहीं तोड़ सकते। Neither can you crack a nut, crack means तोड़ना, you means तुम, can means सकना, तो तुम भी एक अखरोट नहीं तोड़ सकते। ठीक है, इफ से लेकर यहाँ तक कहने का मतलब ये है कि यदि मैं जंगल को अपनी पीठ पर नहीं ले जा सकती तो तुम भी एक अखरोट नहीं तोड़ सकते। तो आशा करता हूँ समझ में आया होगा। ग्लोसरी देख लेते हैं, इसका आप एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा यहाँ से, ये विशेष रहेगा। एक एक मैं बताने जाऊँगा तो काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा और इतना समय मेरे पास नहीं है बेटा, चूँकि बहुत सारा काम रहता है और अध्ययन अध्यापन में समय बीत जाता है। तो आप लोग इतना स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। squirrel मीन्स गिलहरी, क्वेरल मीन्स झगड़ा, द फार्मर यहाँ तक, और उसके बाद यहाँ के बाद यहाँ से ये थोड़ा सा है, इतना स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, मीनिंग्स याद कर लीजिएगा, अच्छे से तैयार हो जाएगा ये लेसन। मैंने बहुत मेहनत की है आपको यहाँ तक पढ़ाने में। वीडियो पसंद आया है लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने मित्रों के साथ शेयर कीजिए। ठीक है, पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, नमस्कार। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं बेटा।